कि जैनित मेरे प्यारे साथ को मैं है मंद्र प्रजयपति आप सबका स्वागत करता हूं आपकी अपनी प्यारी से चैड़र है जैसा कि आप देख रहे होंगे वाइड़ पर एक हैड़िंग आपके लिए प्रिश्टुथ है इसे हैं में हम आपको यह बताना चाहते हैं कि एल्कोहौल का नर्जली करन क्या होता है नर्जली करन वर से आप अच्छे से समझी होंगे कि नर्जली करन होता क्या है डी अब छोटल से वड में हम कहें तो न्रजली करण होता है जल के आडू मतलब निरजल बीना जल के कोई कोई का बाउंड हो जाए अगर किसी भी योगिक से जल अर्था एक तुओ का एक अलुप बाहर निकल जाए तो उसे हम एल्कोहॉल का निर्जलीकन क्या है तो इस पर हम बात आपके सामने करें तो दियर एल्कोहॉल में आपको पड़ाया मैं छोटा सा पॉइंट लेकर आया हूँ एल्कोहिकर के निजलीकरव फोघंँ ऐहाँuga हम बात करेंगे प्राथमिक एल्कोह, दूतियक एल्कोहर और ओर इन तीनो एल्कुछल पर हम आपце बात करेंगे落 olduğunu का नर्जरी करने का मतलब ऑने का मतलब उतता है जल का हरू नकल जाना बिना जल की कोई ची यो किрез출 हो जाए अगर आज बार की की बात करें तो हम ने कहा या ऐसे एलकोहॉल फ्रांसिर बाद समय ना ऐसे एलकोहॉल जिन में या जिनके बीटा कारण पर जिनके बीटा कारण परमानों पर पर कम से कम एक हाइड्रोजन हो तो वह है एक थ्री पी ओफोर पीटू ओफाइव माद बाद को एल्टू ओफ्री और सांद्र एकस्ट्यू एस फोर मतलब इसमासिक किसी के द्वारा मतलब चाहिए वह एक थ्री प्योफोर हो चाहिए पीटू ओफाइव हो चाहिए एल्टू ओफ्री हो चाहिए सांद्र एकस्ट्यू ओफोर क्या होगा ऐसी एल्टू जिनके बीटा कार्ण पर्मानों पर कम से कम एक हाइडोजन हो तो है एक्ट्री प्योफोर प्योफाइव एल्ट्री या सांद्र एकस्ट्यू ओफोर द्वारा जल का अलूं का या जल की अलूं का द्वारा जल की अलूं का निस्य का असन हो जाता है और क्या करेगा और एल्टी बनाता है या बनाता है अल्कीत बनाता है इसनी बात समझ में आपको आ योई गई हो लिए मैंने कहा एल्ट्व के नर्जलीकर्ण परन्दी हमबात करें तो चाहे वो प्रात्यम का अलोगल हो चाहे वो द्यूंत्यक अल्कल एक अलू होगा जो नर्जलीकन होगा वह आपके सामनेस पर उससे हमने दिया है नर्जलीकन का मतलब है जल के एक अलू का बाहर निकलेगा और एकीन मतलब डबल बॉण्ड वाला अब बना करते का कोई भी अध्यक्ता जैसे कि हम बात करें एल्गोल की बात करें तो सब्सेंट पहल खार दीजिए वन रात में इसमें इसमें एक मैठाली क्रोपोर लागा लिया हमने स्योगा एथरेल्गोल इसमें दुतियक अलू को देखें जिरका सामन पॉण्ट लागा औ हम लिया CH-3 CH-2 CH-OH और CH-3 एक हमारा जुतिया कल्कुल के लएक हमारा इक प्रात्म का लिक्वल है वन डिग्री L-Co-or और तू डिग्री हमको लेक्वल की सामन सूत का CH हो है यह टू डिग्री L-Co-or बस्सनल है अब होगा क्या इसका ड्रेजलिका होना है कि इसके दौरवा हो कोई बिले लिए कोई बिले लिए कोई बिले लिए कोई दिक्कत बाद है यह सभी किसी भी योग को नर्जल कर देते हैं बिना जल्की कर देते हैं जिनंके बीटा कारण पर्मानु पार कम से खाम एक बादा और एक क्रियात्मक समु यह हैं अचय मतलब बीटा यह सब के बाद कश्छेहर जिनके बीटा कारण पर्मानु पर कम से खाम तो बीटा कारण पर तीन हार्वन है बीटा कारण पर दो है वो तो कहता कम से कम यहां तो दो तीन है आटा कुछ देकर यह वाला हुए जाएगा और धर किरिया करेगा पाई निकल देगा हुए जाएगा और जल निकल दिया होगा बजाएगा था ही था है तो और लगा दीड़ा थी नवावन से दिए वास में रहाएग तो प्रोसेस है कि बीता कारण पर एक नाए एक हार्ण पर पर यह नहीं परमानवदी है तो वह वह से ख्रिया करेगा और यह देख रहते हैं अगर नहीं समाज में आये तो यह बहुए पाई जाह से हमने कहा दें एक पहता है लाख त्री ची हो एट रो आगे है कि आत्र ची एंधे बिड़ी यह वह जो क्यों कि अब करें डिविग यह सो पोलोल्ड रर्क पहलोल द्यूं जलने राउड गर कि द्रीश्а करते है जो डिंदा छाहिव धूर्ग पहले है सब्सक्राइब करना कोई हाड काम नहीं है बीटा कार्बन परादी हाडवन परमानों है तो बोधे अक्षन कर लेता है और नया कंपोर मर्गे ताइडाल होता है वह एलकील मनेगा यह कॉमन सी बात है यह एलकोल का नर्जली करना पर सामना हुआ वह समस्या ठीक है लेख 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 लेखना हो